Welcome children, आज हम The Four Puppets story का एक्सरसाइज देखेंगे। Explore the text, answer the following question. नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दें। Question number 1, why did the puppet maker want his son to stay at home? Puppet maker जो है कठपुतली निर्माता, वो अपने बेटे के लिए क्यों चाहता था कि वह घर पर ही रहे? तो उसका आंसर है the puppet maker wanted his son to stay at home because he always hoped his son would grow up to be a puppet maker. Puppet maker जो है कठपुतली निर्माता इसलिए चाहता था कि उसका बेटा घर पर रहे, क्योंकि हर पिता की तरह वह भी चाहता था कि वह भी हमेशा जो है अपने पिता के काम को आगे बढ़ाए, मतलब कठपुतली का जो वो काम करता था उसके कार्य को उसका बेटा जो है आगे बढ़ाए, इसलिए वह चाहता था कि वह घर पर ही रहे। Next question number 2, how many puppets did Ang's father give him? Name the puppets. कितने जो है कठपुतलियाँ जो है अंग के पिताजी ने अंग को दिए, सभी का नाम लिखें। तो उसका आंसर है 4 puppets were given by the father to Ang. Their name number 1 king of the gods, 2 green faced ogre, 3 mystic sorcerer, 4 holy hermit. Ang के पिताजी ने अंग को 4 कठपुतलियाँ दिए थे, जिसमें पहला का नाम था देवताओं का राजा था, दूसरा जो है हरे चेहरे वाला एक आदमखोर राक्षस था, और तीसरा एक रहस्यवादी जादूगर था, और चौथा पवित्र साधु की कठपुतली थी। Next question number 3, what do the four puppets signify in the story? इस कहानी में जो है वो चारों कठपुतलियाँ के बारे में क्या दर्शाया गया है? तो उसका आंसर है the four puppets signify in the story are number 1 king of the god, the god's virtue is wisdom. Number 2 green faced ogre, the ogre's virtue is strength. Number 3 mystic sorcerer, the sorcerer virtue is knowledge. Fourth holy hermit, the hermit's virtue is goodness. वो जो चारों कठपुतलियाँ थी उसके बारे में स्टोरी में यह बताया गया कि जितनी भी कठपुतलियाँ हैं सभी का गुण और मूल्य अलग-अलग है, सबके अपने गुण होते हैं। जिसमें फर्स्ट जो थे कठपुतली वह देवताओं का राजा था। उसने कहा अंग के पिता ने कि यह भगवान जो है वह बुद्धिमत्ता से पूर्ण है। दूसरी कठपुतली जो है हरे रंग चेहरे वाला एक राक्षस का था जो बहुत ही बलवान था, उसका गुण था वह स्ट्रेंथ था, बलवान था। तीसरा एक रहस्यवादी जादूगर था जिसमें, जिसके अंदर जो है बहुत ज्ञान भरा हुआ था। और चौथा जो है एक पवित्र साधु था, साधु का गुण होता है भलाई का।
तो ये चारों कठपुतली के अलग-अलग गुणों को इस कहानी में दर्शाया गया है। Next question number 4, What advice did each of the puppets give to Ang? प्रत्येक कठपुतलियाँ जो है देते समय उसके पिताजी ने क्या सलाह दी? तो उसका आंसर है, He told his son, each of these virtues can help you on your way, but remember strength and knowledge must always serve wisdom and goodness. उसके पिताजी ने अपने पुत्र से कहा, अंग के पिता ने अपने बेटे से कहा कि जितनी भी कठपुतलियाँ उन सभी के गुण अलग-अलग हैं जो तुम्हें रास्ते में काम आएँगे, रास्ते में ये मदद करेंगे, परंतु तुम यह याद रखना कि शक्ति और ज्ञान जो है वो हमेशा बुद्धिमत्ता और अच्छाई की सेवा करते हैं। Next question number 5, What advice did Ang say that he would never forget again? कौन सी ऐसी सलाह थी जिससे अंग ने कहा कि वह अब इसे कभी नहीं भूलेगा? तो उसका आंसर है, Strength and knowledge are useful but they must always serve wisdom and goodness. शक्ति और ज्ञान जो है वह बहुत उपयोगी है, परंतु यह जो है हमेशा बुद्धिमत्ता और अच्छाई के लिए है और उनकी सेवा के लिए है। Next question number 6, how did Ang use his wealth? Ang जो है अपने धन का प्रयोग अब कैसे करता है? तो उसका आंसर है, Ang built a splendid holy pagoda and offered food and shelter to those who visited the shrine. Ang जो है अब अपने धन का प्रयोग करने लगा वैसे लोगों के लिए जिनका रहने का जगह नहीं था और खाने के लिए भोजन नहीं थी। उसने बहुत सारे ऐसे सराय बनाए ठहरने के और मंदिर बनाया और खाने की व्यवस्था की उन लोगों के लिए जो भूखे थे। तो यहाँ हमारा क्वेश्चन आंसर खत्म होता है। नेक्स्ट है हु सेड टू हुम, किसने किसको कहा। तो यहाँ कुछ सेंटेंसेस स्टोरी से दिए गए हैं जिसे हमें पढ़ के ये जानना है कि यह सेंटेंस किसने किसको कहा। तो हम इसे स्टोरी से ढूंढ के लिखेंगे बच्चों। आप अब हम दो आपको बता देते हैं, बाकी आप ढूंढ के लिखेंगे। फर्स्ट में है I wish you would stay my son. यह किसने कहा? तो यह पपेट मेकर जो है वह अपने बेटे अंग से कहा। नेक्स्ट बी है you must learn the secret of nature. यह किसने कहा था? तो आपको याद होगा स्टोरी जब हम पढ़ रहे थे तो सीक्रेट ऑफ नेचर जो है वो सॉर्सरर कहा अंग से। तो इसी तरह हम अपने स्टोरी से जो है बाकी सेंटेंसेस को देख के लिखेंगे कि किसने किसको कहा। आगे है वर्ड पावर।
इसमें कॉलम ए और कॉलम बी में कुछ वर्ड दिए गए हैं, उस वर्ड से अपोजिट आपको ढूंढना है। कॉलम ए में जो वर्ड है उसे कॉलम बी के अपोजिट आपको, उस वर्ड के अपोजिट आपको मैचिंग करना है। फर्स्ट में है वर्चू, वर्चू मतलब गुण, उसका अपोजिट हो जाएगा वाइस। सेकंड में है विजडम, उसका अपोजिट स्टूपिडिटी। नेक्स्ट है कॉस्टली, इसका अपोजिट चीप। नेक्स्ट नॉलेज, इसका अपोजिट हो जाएगा इग्नोरेंस। लास्ट वीक का स्ट्रांग। आगे है change the following nouns into adjectives and then frame into meaningful sentences. One has been done for you. आगे जो है कुछ नाउन दिए गए हैं और उसे हमें एडजेक्टिव में बनाने हैं और एडजेक्टिव के बाद उसके सेंटेंस बनाने हैं। ऐसे सेंटेंस जो मीनिंगफुल हो, ऐसे एडजेक्टिव जिसका कोई अर्थ हो। तो उसका होगा फर्स्ट में बनाया गया है। फर्स्ट में है नॉलेज, जिसका एडजेक्टिव है नॉलेजेबल, इसका सेंटेंस बना है he is a knowledgeable person. उसी तरह हमें आगे भी बनाने हैं। सेकंड में है वीकनेस, मैं इसका एडजेक्टिव बता देती हूँ। बच्चों आप इस पर आप खुद से सेंटेंस बनाओगे। आपका वीकनेस है उसका एडजेक्टिव हो जाएगा वीक। थर्ड में है स्ट्रेंथ, इसका एडजेक्टिव स्ट्रांग। फोर विजडम, इसका एडजेक्टिव हो जाएगा विस। फाइव हॉलीनेस, इसका एडजेक्टिव हो जाएगा हॉली। और सिक्स में क्लेवरनेस, इसका एडजेक्टिव हो जाएगा क्लेवर। और सेवन लास्ट एजुकेशन, इसका एडजेक्टिव हो जाएगा एजुकेटेड। तो बच्चों इस सभी एडजेक्टिव पर आप सेंटेंस खुद से बनाओगे। ये हमारा चैप्टर यहाँ ख़त्म होता है। Thank you.